Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने realme C53 के अंदर किसी भी ऐप को हाइड करना चाहते हैं तो आप ऐप को हाइड कैसे करेंगे, वो भी पासवर्ड के साथ हाइड कर सकते हैं, ताकि हाइड एप्लीकेशन को कोई भी ओपन करे तो पहले पासवर्ड इंटर करे जो पासवर्ड आपने बनाया है, इसके बाद हाइड एप्लीकेशन को देख सके या ओपन कर सके। तो फाइनली दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पे आपको ऐप लॉक या app hide का फीचर नहीं मिलता है। realme c53 में ये फीचर ही नहीं दिया गया है। तो ऐसे में आप लोग को मैं बताऊंगा कैसे करना है। लेकिन अगर आप ऐप लॉक करना चाहते हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। ऐप को अगर हाइड करना हो भी पासवर्ड के साथ, आपको यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना है, यहाँ पे सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये वेबसाइट सर्च करेंगे मिल जाएगी। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छी वेबसाइट है, सॉरी जो एप्लीकेशन है पचास मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोडर हैं इसके माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर के। आप इसको डाउनलोड कर लीजिए यह एप्लीकेशन है और इसको ओपन कर लीजिए। जब आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा, नीचे गेट स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अलाउ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे स्किप का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है, ओके पर क्लिक कर देना है। जो स्टेप बता रहे हैं सेम स्टेप आपको दोस्तों फॉलो करना है, ओके। जब आप ओके पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे ऑटोमेटिक कुछ फेवरेट एप्लीकेशन आपके देते हैं तो यहाँ पे चूज कर सकते हैं। लेकिन अभी हम यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे let's go के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नीचे do not show पर क्लिक करेंगे और सेट एज डिफॉल्ट का ऑप्शन इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप लोगों को माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर पर क्लिक कर देना। बस इतना काम आपको करना है। इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, अब आप चलिए आपको दिखाते हैं। यहाँ पे सारा इंटरफेस आपके होम स्क्रीन का चेंज हो जाएगा। आप ऐसे नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करोगे तो यहाँ पे थ्री डॉट दिखेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे हिडन ऐप का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, देख सकते हो हिडन ऐप यहाँ पे देख सकते हैं मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको हाइड ऐप पर क्लिक करना है। जिस भी ऐप को आप हाइड करना चाहते हैं सारे एप्लीकेशन को आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जितने भी एप्लीकेशन को आपको हाइड करना है सभी को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, पासवर्ड भी लगाना है तो यहाँ पे सेटिंग पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेट पासवर्ड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे स्किप पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो भी पासवर्ड बनाना है आपको चार अंकों का यहाँ पे इंटर करना है। इसके बाद दोबारा उसी पासवर्ड को इंटर करना है, सॉरी जो है इसको कट करते हैं, वही पासवर्ड आप दोबारा इंटर करेंगे और यहाँ पे पासवर्ड सही होना चाहिए। इसके बाद ये जो है यहाँ पे कन्फर्म हो जाता है, पासवर्ड भी सेट हो चुका है। अब चलिए यहाँ पे आपको दिखाते हैं, यहाँ पे इसको कट करते हैं। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जो हाइड एप्लीकेशन है यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ, नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करूँगा तो अभी आप लोग देखिएगा यहाँ पे नहीं शो होगा। तो यहाँ पे अभी फ़ोन भी वर्क नहीं कर रहा है दोस्तों, यहाँ पे स्लाइड करते हैं फिर से लॉक करके। और अभी आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहेगा। अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं, हिडन ऐप पर क्लिक करते हैं, जो पासवर्ड बनाए थे वो पासवर्ड हम यहाँ पे इंटर करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं हाइड एप्लीकेशन आपके स्क्रीन पे आ जाते हैं और यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।